हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को हमारे एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं Tata Sumo के एक नेगेटिव पॉइंट के बारे में। तो चैनल पे अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथों साथ पास दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो गाइज, जो ड्रॉबैक मैं बता रहा था, जो नेगेटिव पॉइंट मैं बता रहा था आपको, वो नेगेटिव पॉइंट है इसका gear lever. यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है इसका gear lever और इसमें बहुत ही ज्यादा प्ले है। ये देख सकते हैं आप, इसमें बहुत ज्यादा प्ले होता है। मैंने इसमें काम करवाया था, अभी कुछ समय पहले इसका काम करवाया था और आप देख सकते हैं इतना ज्यादा इसमें प्ले आ जाता है। ये ऐसा नहीं है कि ये आप करवाएंगे और फिर ठीक हो जाएगा। ये देखो यहाँ तक गाइज आप देख सकते हैं, ये यहाँ तक चला जाता है और फिर यहाँ तक आ जाता है। जबकि जब हम इसको रिवर्स करते हैं, जब रिवर्स गियर में हमने लगाना है तो ऐसे करके हमें यहाँ सीट के साथ टच करके लगाना पड़ता है। और सीट अगर हल्का सा मैंने आगे कर लिया तो ये आप देख सकते हैं, ये सिर्फ यहाँ से घिसने की वजह से, यहाँ आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो इसका कलर भी निकल चुका है गाइज ये। और यहाँ सीट पे आप देख सकते हो, सीट तो लगभग फट चुका है, इसके इस रगड़ते हुए ये जो है फट चुका है पूरी तरीके से। और मैंने की, जबकि मैंने इसको अभी कुछ समय पहले ही बनवाया था, gear lever को मैंने जब ठीक करवाया उस टाइम तो ये यूं रहता था, यूं रहता था। अब धीरे धीरे दोबारा तीन महीने के अंदर, तीन चार महीने के अंदर दोबारा वैसे का वैसा ही गाइज हो गया ये। ये लगभग जब मैंने इसको ठीक करवाया था, इसके नीचे यहाँ पर जैसे एक गुल्ली आती है, वो प्लास्टिक की, प्लास्टिक की आती है, तो उसको मैंने लगवा करके इसको ठीक करवाया था। और ठीक करवाने के बाद भी आप देख सकते हो कितना प्ले है इसमें। फिर फाइनली चंडीगढ़ जा कर के हमें इसका भी काम करवाना पड़ा।
A few moments later.
Guys फिर फाइनली हमने चंडीगढ़ में फ़ैसला कर लिया था। और ये जो रॉड है ये स्टॉक रॉड था जो हमारी गाड़ी में लगा हुआ था, और ये जो रॉड है ये उन्होंने लगाना था, पर इस रॉड को उन्होंने एडजस्ट करने की कोशिश की थी बट हुआ नहीं। फिर इन्होंने ट्रक का जो पट्टा होता है उसमें जो रॉड लगा होता है सपोर्ट के लिए, उस रॉड को उन्होंने इस रॉड के जगह पर लगाया और इस पॉइंट से इन्होंने काटा, काट करके वेल्डिंग करके ये बना लिया दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से इन्होंने बनाया है। अब काफ़ी हल्का भी हो गया है। और गाइस मैं आपको बता दूं, ये जो स्टॉक रॉड था वो कम से कम डेढ़ किलो का था, लेकिन अब जो ये रॉड इन्होंने लगाया है ये मैक्सिमम डेढ़ सौ ग्राम का ही होगा शायद। है तो हल्का लेकिन काफ़ी मजबूत भी है ये। और इसको बनाने के बाद से अब जो मेरा ड्राइविंग एक्सपीरियंस है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने लगा है। और सीट कवर भी मैंने चेंज कर दिया, अब सीट को फटने का कोई चांस भी नहीं। गाइस फाइनली जब हमने इसका गियर का काम कर लिया है, अब आप देख सकते हो गियर कैसा लग रहा है। अब देखो ये लग गया पहला गियर, ये है दूसरा गियर, ये है हमारा तीसरा और ये है हमारा चौथा गियर और ये है हमारा रिवर्स गियर। अब आप देख सकते हो रिवर्स गियर लगने के बाद भी कितना सारा जगह यहाँ पे बचा हुआ है, जबकि मैंने सीट को आगे भी किया है तब भी इतना सा जगह बच गया है। अब देखो जोर से खींचने पर भी ये आगे को नहीं आता है। तो ये अब परफेक्टली काम हो चुका है हमारे गियर का। अब देख सकते हो आप यहाँ पे चार अंगुल, चार उंगली सीधा सीधा चार उंगली अंदर को जाता है, लेकिन सीट फटने का कोई डर अब नहीं है दोस्तों। यहाँ आप देख सकते हो। और ये पांचवा गियर लग गया। पांचवा गियर में हमेशा मेरा पैर टकराता था और पहले गियर में हमेशा जो लेफ्ट साइड में बैठे रहते थे उनका पैर टकराता था।
Tata Sumo में केवल दो ही प्रॉब्लम आती है, एक तो ये और दूसरी प्रॉब्लम मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। और बाकी आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।